Sex power यानी रति क्षमता। आज हम मित्रों इस एपिसोड में जो आप देख रहे हैं Palm Blog पर सेक्स रेखा यानी रति रेखा के बारे में बात करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि Sex Power हमारे व्यक्तित्व का एक बड़ा हिस्सा होता है और हमारे आगे की वंश वृद्धि करने में सहायक होता है। इसीलिए तो जातक और जातिकाएँ जोड़े बनाते हैं और जोड़े बना के जीवन यापन करते हैं। आप देख रहे हैं Palm Blog और जो मित्र अभी नए नए जुड़ रहे हैं मेरे इस चैनल से, कृपया चैनल को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। घंटे का बटन दबा दीजिए, नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे। मित्रों, सेक्स का power आज हम जानेंगे कि हम हथेली में कहाँ देख के पता लगाते हैं कि कितना है और कैसा है। क्या वो सकारात्मक है, क्या वो नकारात्मक तरफ चला जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। सबसे पहले तो हम जान लेते हैं कि इसको देखते कैसे हैं। तो देखिए मित्रों, ये है हमारे शुक्र का पर्वत, ये है हमारे शुक्र का पर्वत और इसी का जो टावर है वो होता है हमारा अंगूठा। अब आप देखेंगे कि पाल्मिस्ट रीडर जो होते हैं, पाम रीडर जो होते हैं, वो हमेशा अंगूठे को दो पोरवे में डिवाइड कर देते हैं, दो पोरवे में डिवाइड कर देते हैं। ये वाला ऊपर वाला बता देते हैं और ये वाला नीचे वाला बता देते हैं। लेकिन मित्रों ऐसा नहीं है, अंगूठे में भी तीन पोरवे होते हैं, क्योंकि अंगूठे भी एक उंगली के रूप में हमारे हथेली से जुड़ा होता है। मैं आपको ड्रॉ करता हूँ तीन पोरवे। देखिए ये वाला पोरवा एक हो गया और एक लाइन ये आ रही है, ये दूसरा हो गया और ये तीसरा हो गया। अब जो पहला वाला है ये हमारी इच्छा शक्ति को बताता है, जीवन में कितनी लालसा है और हमारी क्या-क्या इच्छाएं हैं, विश हैं, वो जो भी हम कामना करते हैं, जो भी हम सपने देखते हैं, ये सब इच्छा शक्ति में चला जाता है। दूसरा पूर्वा हमें बताता है हमारी तर्क शक्ति, हम कितने अच्छे तरह किसी से डिबेट कर सकते हैं, कितने अच्छे से हम अपनी बात को उदाहरण स्वरूप या तर्कसंगत कर सकते हैं। लॉजिकल जो power है ये दूसरे पूर्वे से ही देखा जाता है। तीसरा पूर्वा जो बनेगा मित्रों यहाँ पे, यही है हमारे काम शक्ति का चैनल। जो तीसरा पूर्वा है, मैं इसे थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। देखिए मित्रों, ये है हमारा तीसरा पूर्वा और इसी क्षेत्र से हम देख पाते हैं कि व्यक्ति में कितना Sex Power है और यही हमारी रति रेखा भी होती है। नीचे से जब अंगूठा मोटा होता है, जो इसका जड़ वाला पोर्शन है, ये वाला हिस्सा जब मोटा होता है तो व्यक्ति अपने अधिकारों के प्रति भी बहुत सतर्क रहता है और ऐसे व्यक्ति बहुत अधिकार संपन्न भी होते हैं, पैसे वाले भी होते हैं और पराक्रम भी दिखाना जानते हैं। इसी इसी में जैसे ये मोटा है, अगर किसी का अच्छा सुदृढ़ बना हुआ है तो हम कह सकते हैं कि उसके पास में भी सेक्स पावर बहुत अच्छा होगा। अब ये तो बात हो गई कि कितना होगा। अब हम बात करें कि कैसा होगा, तो कैसा उसकी क्वालिटी देखने के लिए हमें अंदर झांकना पड़ता है। अगर अंदर मान लीजिए, अब जैसे इस मॉडल हथेली में देख रहे हैं तो एक मछली का साइन बना हुआ है, ये देखिए। तो इस तरह का अगर मछली का साइन बना है, एक ट्रायंगल भी बना हुआ है। ट्रायंगल किसी भी पर्वत पे जब बन जाता है तो उस पर्वत को वो बहुत पुष्ट कर देता है, उसकी जो विशिष्टता होती है वो उसको बहुत गहन कर देता है। तो ऐसी हथेली में जो तीसरा पोरवा है अंगूठे का, एक मछली बनी हुई है, तो ये बहुत सॉलिड सेक्स पावर है और सकारात्मक भी बना हुआ है। अगर ट्रायंगल बना हुआ है तो ट्रायंगल क्या शो करता है? ट्रायंगल शो करता है किसी भी चीज़ की दिव्यता और किसी भी चीज़ की गहनता और एक लंबी अवधि। तो पूरे जीवन में इस प्रकार का जो ट्रायंगल होता है वो काम शक्ति को, सेक्स पावर को बहुत अच्छे से, सुलभता से अपने पास बना के रखता है। तो तो इनका सेक्स पावर पूरी ज़िंदगी भर बना रहेगा और मछली का साइन बना हुआ है। अब मछली का साइन क्या शो करेगा? सकारात्मक परिस्थितियों को बताएगा। ये बताएगा कि जब जब इनका किसी के साथ में योग बनेगा तो वो योग बहुत अच्छा और बहुत विस्मरणीय बनेगा। अब यही अगर इस पोरवे पर अगर हम देखते हैं कि कुछ नेगेटिव लाइंस आ जाएं, कुछ इस प्रकार से लाइन चल जाए, देखिए इस प्रकार से लाइन चल जाए, या कुछ क्रॉस का चिन्ह बन जाए, या इस लाइन में यव बन जाए, या यहाँ पे यहाँ पे कहीं इस प्रकार का जाली का साइन बन जाए, या कहीं तिल हो जाए, तो इस पोरवे को हम कह सकते हैं कि ये नकारात्मक सेक्स पावर हो जाएगा। तो अगर ऐसे नकारात्मक चिन्ह मिल गए तो ये हम कह सकते हैं कि ऐसा जातक गंदी आदतों में, गंदी कंपनी में, गंदी लोगों की महफिल में जाएगा और ऐसे लोग वेश्यावृत्ति भी करते हैं। अगर तीसरे पोरवे पर साइन नेगेटिव हो जाए तो ऐसे लोगों की जो रति रेखा है, जो सेक्स पावर है, वो ये बताता है कि इनकी सोहबतें, इनकी आदतें गंदी हो जाएंगी और ऐसे लोगों को इन्फेक्शन लगने का भी खतरा बड़ा होता है, जिसे हम स्टडी के नाम से जानते हैं सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़। तो सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज़ होने की क्या संभावना है, ये ऐसे नकारात्मक साइन हम देखकर बता सकते हैं। यव हो, तिल हो या जाला बना हो या लाइनें एक दूसरे में गुत्थम गुत्था पड़ी हो, अगर दिव्य साइन बने हैं तो बहुत बढ़िया होता है और ऐसे लोगों की संतानें जो होती हैं वो भी विलक्षण होती है, अगर साइन सकारात्मक बना है तो। मित्रों, ये जानकारी आपको पसंद आई हुई होगी। आज हमने तीसरा पोरवा अंगूठे का देखा है और अगर शुक्र का पर्वत अच्छा उठा हुआ है तो ये भी हमें एक अच्छे सेक्स पावर की तरफ इंगित करता है। इस पर बनने वाले ब्लॉक, इस पर बनने वाले ब्लॉक ये हमें ये इंडिकेशन देते हैं कि जिन जिन लोगों के साथ ऑपोजिट सेक्स के साथ जहाँ जहाँ योग होगा वो सकारात्मक रहेगा। तो इसके उठाव से और इसके जो ब्लॉक बने होते हैं, स्क्वायरिश ब्लॉक जो होते हैं शुक्र पर्वत पर, इससे भी हम देख पाते हैं और इससे भी हम देख पाते हैं। तो मित्रों, आज आपने जाना कि हम सेक्स पावर या रति रेखा किस प्रकार हाथ में देखते हैं। जानकारी आपको पसंद आई हुई होगी तो मित्रों मेरे चैनल को भी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, घंटे का बटन भी दबा दीजिए, नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहेंगे। बने रहिए Palm Blog पे। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम।